बता दें, भरतपुर पीएचईडी अतिरिक्त मुख्य अभियंता ए पी ओ कर दिए गए हैं। अतिरिक्त मुख्य अभियंता रामनिवास मीणा को ए पी ओ किया गया है। ए पी ओ करने के बाद जल भवन मुख्यालय में ड्यूटी लगाई गई। करौली पीएचईडी अधीक्षण अभियंता परशुराम वर्मा को भरतपुर एडिशनल का चार्ज सौंप दिया गया है। करौली के साथ साथ भरतपुर जिले का कार्य एस ई परशुराम वर्मा अब से देखेंगे। तो जयपुर से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जलदाय विभाग से जुड़ी, जिसे लेकर लगातार भ्रष्टाचार का खेल भी उजागर हो रहा है। और इस बीच ये बड़ी सूचना आपको दे दे, भरतपुर पीएचईडी अतिरिक्त मुख्य अभियंता को ए पी ओ किया गया है। अतिरिक्त मुख्य अभियंता रामनिवास मीणा को ए पी ओ किया गया है और ए पी ओ करने के बाद अब जल भवन मुख्यालय में ड्यूटी लगाई गई है। सहयोगी राकेश हमारे साथ जुड़ चुके हैं। राकेश, क्या है ये पूरा मामला?
बिल्कुल, देखिए जिस तरीके से चाहे जल जीवन मिशन योजना का काम हो या फिर जो ग्रामीण पेयजल परियोजनाएं हैं, इस पर जो राज्य सरकार और केंद्र सरकार द्वारा आम आदमी को पानी उपलब्ध करवाने की जो योजनाएं चलाई जा रही हैं, वहां पर भरतपुर जो जिला है वहां पर प्रोग्रेस रिपोर्ट सबसे धीमी थी और कई बार जो अतिरिक्त मुख्य अभियंता हैं इनको सख्त चेतावनी भी मीटिंग में दी गई थी। हाल ही में जो मीटिंग आयोजित की थी अतिरिक्त मुख्य सचिव के नेतृत्व में राज्य स्तरीय, उसमें इनके कार्य प्रणाली को लेकर गंभीर सवाल उठे थे। और अब चूंकि जब बहुत ज्यादा पिछड़ रहा था भरतपुर, तो इस मामले में जलदाय प्रशासन ने सख्ती दिखाई है और इनको ए पी ओ किया गया है। ए पी ओ करने के बाद जयपुर मुख्यालय इनकी ड्यूटी लगाई गई है, जबकि करौली अधीक्षण अभियंता को जो है भरतपुर जो एडिशनल का चार्ज दिया गया है, यानी जो करौली अधीक्षण अभियंता हैं वो एडिशनल भरतपुर के साथ साथ करौली का भी कार्यभार देखेंगे, संभालेंगे।
राकेश आपके साथ जुड़े रहेंगे। बड़ी खबर इस बीच सामने आ रही है जयपुर से। जलदाय विभाग में भ्रष्टाचारियों को बचाने में जलदाय प्रशासन जुटा हुआ है। पीएचईडी मुख्य अभियंता प्रशासन राकेश लुहाड़िया की कार्यप्रणाली पर गंभीर सवाल खड़े हो रहे हैं। तो घूसखोरी अधिकारियों को चीफ इंजीनियर प्रशासन का संरक्षण मिल रहा है, ये गंभीर आरोप लग रहे हैं। ए सी बी द्वारा अधिशासी अभियंता मायालाल सैनी की गिरफ्तारी के मामले से जुड़ी बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। एक्सीएन मायालाल सैनी, एईएन राकेश चौहान को बारह दिन पहले ए सी बी ने गिरफ्तार किया था। जेईएन प्रवीण को भी बारह दिन पहले ए सी बी ने गिरफ्तार किया था। बारह दिन से जेल में अधिशासी अभियंता, सहायक अभियंता और कनिष्ठ अभियंता बंद है। चीफ इंजीनियर प्रशासन ने तीनों के अभी तक निलंबन आदेश जारी नहीं किए हैं, जिसे लेकर कई सारे सवाल खड़े हो रहे हैं। नियमानुसार गिरफ्तारी के अड़तालीस घंटे में निलंबन आदेश जारी करना अनिवार्य है, लेकिन अब तक निलंबन आदेश जारी नहीं किए गए हैं। मुख्य अभियंता प्रशासन राकेश लुहाड़िया पहले भी विवादों में रह चुके हैं। भ्रष्टाचार के आरोपी को बचाने में ये विवादास्पद रह चुके हैं। जलदाय प्रशासन की लापरवाही के कारण भ्रष्टाचारी बचने में सफल हो रहे हैं। सरकार की भ्रष्टाचार के प्रति जीरो टॉलरेंस नीति का मखौल उड़ाया जा रहा है। राकेश लगातार हमारे साथ जुड़े हुए हैं। राकेश, कानून कहता है अड़तालीस घंटे में निलंबन आदेश जारी करना अनिवार्य है, अब तक निलंबन आदेश जारी नहीं हुए, कैसे समझा जाए इसे, कैसे देखा जाए?
बिल्कुल देखिए, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने साफ तौर पर प्रशासनिक अधिकारियों को ये दिशा निर्देश जारी कर रखे हैं कि भ्रष्टाचार के किसी भी मामले में जो है लापरवाही नहीं बरती जाए, जो जिन पर भ्रष्टाचार के आरोप हैं उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए।
हाँ।
और हालांकि जब ए सी बी ने रंगे हाथों ट्रैप किया है जो अधिशासी अभियंता बहरोड हैं मायालाल सैनी और ए ई एन और जे ई एन को, और तीनों को ए सी बी ने गिरफ्तार करने के बाद में जेल में छह जो अगस्त से लगातार जेल में हैं, क्योंकि जो सरकार की नियमावली है उसके अनुसार अड़तालीस घंटे में इनका निलंबन अनिवार्य था।
हम्म
हमने जो मुख्य अभियंता प्रशासन है उनसे भी इसमें बात की तो उन्होंने अभी तक जो डी ओ पी होता है, कार्मिक विभाग होता है, उसको पत्र नहीं लिखा है।
हम्म
और पत्र नहीं लिखने के कारण कार्मिक विभाग द्वारा अभी तक इनके निलंबन के आदेश जारी नहीं किए गए हैं। हमने उपशासन सचिव गोपाल सिंह शेखावत से भी इस मामले में बात की, उन्होंने कहा कि मामला बेहद गंभीर है और इसमें मुख्य अभियंता प्रशासन से इसकी रिपोर्ट तलब की जाएगी, साथ ही डी ओ पी से भी इस बारे में जानकारी ली जाएगी कि अड़तालीस घंटे में इन लोक सेवकों को अभी तक निलंबित क्यों नहीं किया गया।
जी हम्म हम्म
सबसे बड़ा सवाल ये है क्योंकि जो आरोपी गिरफ्तार हुए हैं ये नौ सौ करोड़ रुपए की पेयजल परियोजनाओं में से जो मुख्य आरोपी है उनमें से एक हैं, तो ये इनके साथ इनको निलंबन नहीं होने से विभागीय जो दस्तावेज है या जो ऐसी वो कार्यप्रणाली इससे प्रभावित हो सकती है, जबकि साथ ही नियमों की पालना भी इसमें नहीं की जा रही।
बिल्कुल।
इससे पहले राकेश लोहाड़िया जो मुख्य अभियंता प्रशासन है वो इससे विवादों में रहे हैं कि मुख्य अभियंता जब आ, आ, मनीष बेनीवाल को ट्रैप किया गया था तो एक महीने तक उनके निलंबन के आदेश के लिए उन्होंने कार्मिक विभाग को नहीं लिखा था।
हम्म
यानी जो भी ट्रैप होता है उसकी जानकारी कार्मिक विभाग को या सरकार को समय पर नहीं दी जाती, जिसके कारण सरकार उचित एक्शन ऐसे भ्रष्टाचारियों पर नहीं ले पाती।
जी चलिए, कम से कम राकेश अब उम्मीद की जानी चाहिए कि जब न्यूज़ अठारह ने इस खबर को दिखाया है तो अब एक्शन लिया जाएगा और निलंबन आदेश जारी किए जाएंगे। बहुत शुक्रिया राकेश तमाम जानकारियों के लिए। जयपुर से बड़ी खबर सामने आ रही है। राजस्थान यूनिवर्सिटी धरने के मामले से जुड़ी बड़ी खबर और बड़ा अपडेट आपको बता दें, हनुमान बेनीवाल आज राजस्थान यूनिवर्सिटी पहुंचेंगे, धरने पर बैठे छात्रों से मुलाकात करेंगे। ग्यारह बजे राजस्थान विश्वविद्यालय पहुंचने का कार्यक्रम है बेनीवाल का। देर रात बेनीवाल ने जयपुर आवास पर एक बैठक भी ली। बैठक के बाद आज आरयू जाने का फैसला किया है। धरने पर बैठे छात्रों को वो अपना समर्थन देंगे। तो लगातार छात्र संघ चुनाव कराने की मांग की जा रही है, जिसे लेकर धरना प्रदर्शन किया जा रहा है। और इस बीच ये बड़ी खबर आपको बता दें, हनुमान बेनीवाल भी आज धरना स्थल पर पहुंचने वाले हैं। कल बैठक की, जिसकी तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं। बैठक के बाद ये फैसला लिया गया और सांसद हनुमान बेनीवाल की ओर से ये फैसला किया गया है कि वो भी छात्रों को अपना समर्थन देंगे। इससे पहले उनकी ओर से बयान भी सामने आए थे, जब उन्होंने कहा था कि ये लोकतंत्र की हत्या है, छात्र संघ चुनाव होने चाहिए। और अब खुलकर सांसद हनुमान बेनीवाल इसके समर्थन में उतरने वाले हैं।
आज वो खुद राजस्थान विश्वविद्यालय पहुंचेंगे, छात्रों के साथ धरना प्रदर्शन में शामिल होंगे। ग्यारह बजे का वक्त है, कुछ ही समय में यहां पर हनुमान बेनीवाल पहुंचेंगे और छात्रों के साथ मुलाकात करेंगे। सहयोगी लवली हमारे साथ जुड़ चुके हैं। लवली, अब राजनीतिक रूप लेते हुए मामला नजर आ रहा है, सांसद पहुंच रहे हैं, समर्थन दे रहे हैं छात्रों को।
हाँ देखिए, बिल्कुल रालोपा के जो सुप्रीमो हैं हनुमान बेनीवाल, वो ग्यारह बजे के बाद में जो है वो पहुंचेंगे राजस्थान यूनिवर्सिटी कैंपस में और वो यहाँ पर अपनी जो बात है वो कहेंगे, छात्रों से मुलाकात करेंगे। और हाल ही में इंसो के प्रतिनिधि भी यहाँ पर पहुंचे थे, हरियाणा के चौटाला है। कुल मिलाकर अब सियासत गर्मा चुकी है छात्र संघ चुनाव को लेकर के और लगातार अब ये पूरा मसला जो है वो छात्र संघ राजनीति से ऊपर जा चुका है। जो लोग पीछे से राजनीति करते थे वो लोग खुलकर के इसमें राजनीति करने लगे हैं। तो ये कहा जाता है कि अब ये छात्र संघ चुनाव एक नए मोड़ पर पहुंच चुका है और पूरे मामले को लेकर के ए बी वी पी एन एस यू आई के जो तमाम कार्यकर्ता हैं वो रालोपा के में पहुंचे हैं। तो ऐसे में कहा जा सकता है कि रालोपा अगर छात्र संघ चुनाव की आवाज उठाने में बुलंद मजबूती से काम कर सकती है तो शायद आने वाले समय में रालोपा को विधानसभा के चुनाव में भी इसका बेनिफिट होगा, क्योंकि राजस्थान के अंदर नब्बे लाख से ज्यादा युवा मतदाता है जो सीधे तौर पर संघ और छात्र वर्ग से जुड़े हुए हैं, युवा वर्ग से जुड़े हुए हैं, तो सीधे तौर पर रालोपा जो है वो इससे मजबूत होगी। तो इस मामले को हनुमान बेनीवाल पूरी तरीके से भुनाना चाहते हैं और वो लगातार मांग भी उठा रहे हैं कि छात्रों की मांग जो है वो पूरी की जायज है। वो खुद छात्र राजनीति से निकले हैं तो लगातार वो छात्र संघ चुनाव कराने की मांग को लेकर के अपनी आवाज को बुलंद कर रहे हैं। जी
बिल्कुल, यही वजह है कि अपनी सियासी रोटी यहाँ पर सेक रहे हैं आर एल पी सुप्रीमो हनुमान बेनीवाल और आज धरना स्थल पर पहुंचेंगे, छात्रों से मुलाकात करेंगे। निश्चित तौर पर उनका कहना है कि वो समझ सकते हैं क्योंकि वो खुद यूनिवर्सिटी से ही निकले हैं, उनकी राजनीति यहीं से चमकी है। बी जे पी का क्या रुख है लवली, क्योंकि बी जे पी की ओर से भी लगातार बयानबाजी हो रही है, प्रदेश अध्यक्ष खुद कह रहे हैं कि लोकतंत्र की हत्या की जा रही है।
हाँ बिल्कुल, देखिए भारतीय जनता पार्टी ने भी इस मसले को लेकर के अपनी बात कही है। भारतीय जनता पार्टी बार बार कह रही है कि छात्र संघ चुनाव होने चाहिए और विपक्ष को तो बैठे बैठाए मुद्दा मिल गया है छात्र संघ चुनाव को लेकर के। हालांकि भारतीय जनता पार्टी खुद अगर अपने कार्यकाल को याद करे तो इससे पहले जब रोक लगी थी तब भारतीय जनता पार्टी ने ही छात्र संघ चुनाव पर रोक लगाई थी जब भाजपा सरकार राजस्थान में थी। तो इसलिए राजस्थान के अंदर जो है वो सियासत गर्मा चुकी है। यूनिवर्सिटी कैंपस अखाड़े के रूप में तब्दील हो चुके हैं, रोजाना नए नए तरीकों से प्रदर्शन हो रहे हैं, छात्र अपनी जान की परवाह किए बिना पेट्रोल डाल रहे हैं।
बिल्कुल लवली, बी जे पी ने ही रोक लगाई थी और तब मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की ओर से ये बयान भी सामने आए थे कि वो जानते हैं कि जरूरी, और ऐसे में दस सालों तक चुनाव चले भी और अब चूंकि रोक लगाए गए तो कई बड़े सवाल खड़े हो रहे हैं। बहुत शुक्रिया लवली तमाम जानकारियों के लिए। खाजूवाला से बड़ी खबर सामने आ रही है, जन आंदोलन का आज लगातार बारहवां दिन हो चला है। खाजूवाला और छतरगढ़ में ग्रामीण भूख हड़ताल पर बैठे हैं। भूख हड़ताल पर बैठने वालों की संख्या लगातार बढ़ती चली जा रही है और अनुमान लगाया जा रहा है कि आज ये आंकड़ा और भी ज्यादा बढ़ने वाला है। खाजूवाला और छतरगढ़ को यथावत बीकानेर में ही रखने की मांग की जा रही है। लंबे वक्त से प्रदर्शन किया जा रहा है। बाजार अनिश्चितकालीन बंद कर दिए गए हैं। बाइक रैली भी निकाली गई। कई बार प्रशासन को इसे लेकर ज्ञापन भी सौंपा गया है, लेकिन अब तक उनकी मांगों पर सहमति नहीं बन पाई है और यही वजह है कि लगातार बारह दिनों से प्रदर्शन जारी है। कई ग्रामीण भूख हड़ताल पर भी बैठे हैं। डॉक्टर की टीम भी वहां पर पहुंची है, चेकअप किए जा रहे हैं। कई ग्रामीणों की अब तक तबीयत बिगड़ चुकी है, अस्पताल में भर्ती हो चुके हैं। लेकिन बड़ा सवाल यह है कि आखिरकार इनकी मांगों पर सहमति कब बन पाएगी। इससे पहले गोविंद राम मेघवाल पहुंचे थे और समझाइश कर आश्वासन भी दिया था। सहयोगी विक्रम हमारे साथ जुड़ चुके हैं। विक्रम, गोविंद राम मेघवाल की ओर से आश्वासन मिला था, लेकिन अब तक कुछ बात बन नहीं पाई वहां पर। अभी धरना स्थल से क्या तस्वीरें हैं, क्योंकि कहा जा रहा है कि संख्या और ज्यादा बढ़ने वाली है वहां पर।
जी, निश्चित रूप से जो आपदा प्रबंधन मंत्री हैं और खाजूवाला से विधायक है गोविंद राम, उनके साथ एक शिष्टमंडल की बैठक हुई थी और उसमें यही आश्वासन दिया गया था कि जल्द से जल्द सरकार से बात करके और जो खाजूवाला और छतरगढ़ है उन्हें वापस बीकानेर में ही रखा जाएगा। लेकिन जो ये आश्वासन है उस पर अभी तक बात नहीं बन पाई है और जिससे नाराज जो संघर्ष समिति है उसने कल से भूख हड़ताल शुरू कर दी थी और कल बीस लोग जो है भूख हड़ताल पर बैठे थे और आज ये संख्या और ज्यादा बढ़ने वाली है, क्योंकि ग्रामीणों ने कल ही स्पष्ट कर दिया था कि यदि सरकार उनकी सुनवाई नहीं करती है तो फिर वो बड़ी संख्या में जो है वो भूख हड़ताल पर बैठेंगे। और पिछले बा, जो बारह दिन से जो बाजार है वो पूरी तरीके से बंद है, मंडी को बंद रखा गया है।
जी
तो कहीं ना कहीं जो ये जन आंदोलन है अब वो और उग्र होता जा रहा है और जो युवा हैं वो भी अलग अलग माध्यमों से रैली निकालकर और अलग अलग तरीकों से प्रदर्शन करके यही मांग कर रहे हैं।
हम्म
और केवल और केवल मांग यही है कि खाजूवाला और छतरगढ़ को जो है वो बीकानेर जिले में ही रखा जाए।
हम्म हम्म बिल्कुल विक्रम, खाजूवाला छतरगढ़ को बीकानेर में यथावत रखने की मांग है।
जी।
अलग अलग तरीके से प्रदर्शन किया जा रहा है, लेकिन अब तक मांगों पर सहमति नहीं बन पाई। आप नजर बनाए रखिएगा। शुक्रिया तमाम जानकारियों के लिए। और बूंदी से बड़ी खबर है, तीसरे दिन भी किसानों का धरना प्रदर्शन लगातार जारी है। खटकड़ क्षेत्र में किसान लगातार धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। आज लगातार तीसरा दिन है जब किसान धरने पर बैठे हुए हैं। टेल क्षेत्र में नहरी पानी पहुंचाने की मांग की जा रही है। आज दोपहर को बूंदी खटकड़ मार्ग पर चक्का जाम करने की भी चेतावनी दी गई है। तो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, टेल क्षेत्र में नहरी पानी पहुंचाने की मांग की जा रही है। किसानों का कहना है कि पानी नहीं पहुंचने से फसलें खराब हो रही हैं। रबी फसल का सीजन है, ऐसे में पानी पहुंचाना जरूरी है, लेकिन किसानों के पास पानी नहीं पहुंच रहा है, जिसे लेकर किसान लंबे वक्त से मांग भी करते आ रहे हैं और अब आखिरकार धरना प्रदर्शन किया जा रहा है। तीसरे दिन भी ये प्रदर्शन जारी है और आज प्रदर्शन को उग्र करने की चेतावनी दी गई है। उनका कहना है कि आज सड़कों को जाम करेंगे। हालांकि पुलिस की ओर से भी तैयारियां की गई हैं ताकि माहौल बिगड़ने ना पाए। सहयोगी चैन सिंह हमारे साथ जुड़ चुके हैं। चैन, क्या स्थिति इस वक्त वहां पर, क्योंकि दोपहर बाद सड़क जाम करने की भी चेतावनी दी गई है?
नहीं, जैसा कि जो खटखट टेल क्षेत्र में जो अभी तक नहरी पानी जो पूरे देश से नहीं पहुंचा, जिसके चलते जो किसान धरना दे रहे हैं और किस जो धरने पे बैठे हुए किसानों का तीसरा दिन है। हालांकि सी ए डी प्रशासन ने जो पानी वहां पे जो गणेशपुरा गांव के पास पहुंचा दिया है, लेकिन धरने पे बैठे किसानों का ये कहना है कि जब तक जो सी ए डी विभाग द्वारा जो पानी के गेज को मेंटेन करके टेल टेल के अंतिम छोर में जब तक पानी नहीं पहुंचाया जाएगा जब तक वो धरना जारी रहेगा। इस संबंध में जैसे कि अभी जानकारी मिली है कि सी ए डी के ऐसी वहां मौके पे पहुंच रहे हैं और किसानों से समझाइश की जा रही है और ऐसे में जो वार्ता के सफल होने के बाद ही ए, किसान धरने पर उठेंगे। जी
चयन वाजिब मांग है, पानी के बिना सिंचाई कैसे होगी, खेती कैसे करेंगे? अधिकारी क्या कह रहे हैं, प्रदर्शन आखिर क्यों करना पड़ रहा है इन्हें पानी के लिए?
जी जी जैसा कि जो चार अगस्त को जो बाई मुख्य नहर में पानी छोड़ा गया था, तो सी ए डी विभाग का कहना है कि जो बारिश नहीं होने के कारण पानी की जो मांग ज्यादा है और जो हेड क्षेत्र के जो सिंचाई हो रही थी किसान उसको पानी को जो छोड़ नहीं रही थी, जिसके कारण से ये टेल क्षेत्र में पानी पहुंचने में विलंब हुआ है। और अब शक्ति सी ए डी प्रशासन सख्ती दिखाते हुए हेड क्षेत्र के जो वितरिका वगैरह बंद करके और टेल क्षेत्र में पानी पहुंचाया जा रहा है।
ठीक
जी।
ठीक है चयन, अब देखना है कि आप क्या मांग पर सहमति बन पाती है, आप नजर बनाए रखिएगा। शुक्रिया फिलहाल तमाम जानकारियों के लिए। जैसलमेर से बड़ी खबर सामने आ रही है। बीकानेर से जैसलमेर के लिए निकले कांस्टेबल का शव मिला है। राम सरोवर तालाब में कांस्टेबल का शव मिला है, जिससे पूरे इलाके में हड़कंप मच गया। बीकानेर से सोलह अगस्त को कांस्टेबल निकला था, लेकिन वो जैसलमेर पहुंचा नहीं। परिजन लगातार तलाश कर रहे थे। रमेश थालोड़ श्री डूंगरगढ़ थाने में तैनात था। पुलिस ने शव को तालाब से बाहर निकाल लिया है। मृतक के परिजनों को इस घटना की जानकारी दे दी गई है। तो सोलह अगस्त को वो निकला हुआ था, लेकिन अपने गंतव्य तक जब नहीं पहुंचा तो ग्रामीणों को चिंता हुई। इसे लेकर लगातार तलाश भी की जा रही थी और अब शव बरामद कर लिया गया है। तालाब से पुलिस ने शव को बाहर निकाल लिया है। अब ये मौत हुई कैसे, फिलहाल ये जांच का विषय है। क्या किसी ने हत्या की है या आत्महत्या है या फिर कोई घटना घटी, ये फिलहाल जांच का विषय है। शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा जाएगा और रिपोर्ट आने के बाद खुलासा हो सकेगा। तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं। सहयोगी सावलदान इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सावलदान, कुछ पता चल सका कि आखिर कैसे ये मौत हुई?
देखिए प्रियंका, ये कांस्टेबल का शव रामसरोवर तालाब है रामदेरा थाना क्षेत्र में मिलने से एक बार सनसनी फैल गई। ये कांस्टेबल है और बीकानेर से जैसलमेर शहादत मतलब पेशी पे आ रहा था और पेशी पे न जाकर फोन स्विच ऑफ हुआ। परिजन लगातार प्रयास करते व्हाट्सएप ग्रुप में, सोशल मीडिया में सूचना दी, लेकिन आज सुबह शव जो है रामसरोवर तालाब है उसमें तैरता मिला। वहां पर additional S P Gopal Singh Bhati, C O Kailash Bishnoi, वहां के जो एस एच ओ खम्माराम बिश्नोई मौके पे पहुंचे, इसकी शिनाख्त हुई। ये कांस्टेबल पूर्व में लाठी रामदेरा सहित कई थानों में आ, सेवा दे चुका है और उसकी वर्तमान में डूंगरगढ़ थाने में पोस्टिंग थी। रमेश थालोड़ नाम का ही है। उसके परिजनों को सूचना दी, परिजन रामदेरा थाना पहुंच गए हैं। वहां पोस्टमार्टम के बाद पुलिस शव परिजनों के सुपुर्द कर दी।
ठीक
प्रियंका।
ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारियों के लिए।
रुक कर लेते हैं इस बीच मिल रही एक और बड़ी खबर का। जयपुर से बड़ी खबर है, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत सखी सम्मेलन की शुरुआत करेंगे। तैंतालीस लाख इक्यावन हजार महिलाएं इस योजना से लाभान्वित होंगी। जे ई सी सी सीतापुरा में सुबह साढ़े दस बजे मुख्यमंत्री अशोक गहलोत कार्यक्रम का शुभारंभ करेंगे। सम्मेलन में दो हजार से ज्यादा महिलाएं हिस्सा लेंगी। राजीविका सहायता समूह के माध्यम से लाभान्वित किया जाएगा। तो एक और बड़ी सौगात मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की ओर से सखी सम्मेलन की आज से शुरुआत होने वाली है। साढ़े दस बजे का वक्त, कुछ ही समय में कार्यक्रम की शुरुआत की जाएगी। और कोटा से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। कोचिंग स्टूडेंट्स की आत्महत्याओं के मामले से जुड़ी बड़ी खबर आपको बता दें, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत आज शाम इसे लेकर एक अहम बैठक लेंगे। कोचिंग संचालकों के साथ सी एम चर्चा करेंगे। आत्महत्याओं की रोकथाम की दिशा में विचार विमर्श किया जाएगा। अन्य हितधारक भी इस बैठक में मौजूद रहेंगे। शाम साढ़े छह बजे ये महत्वपूर्ण बैठक होगी, क्योंकि लगातार कोचिंग नगरी कोटा से आत्महत्या की सूचनाएं मिल रही हैं, जिसे लेकर अब सरकार भी गंभीर है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत खुद इसे लेकर एक बैठक लेंगे। साढ़े छह बजे का वक्त, जब चर्चा किया जाएगा कि आखिर वो क्या वजह है जिसके चलते लगातार कोटा में सुसाइड की खबरें सामने आ रही हैं, जहां पर छात्र मौत को गले लगा रहे हैं। ये गंभीर मामला है, क्योंकि लगातार पिछले कई महीनों की बात करें तो कई स्टूडेंट्स ने आत्महत्या कर।